नमस्कार दोस्तों, मैं Abhishek Patel ReEducation IAS academy पर आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों आज आपको स्क्रीन पे एक ऐड दिख रहा होगा जिस पे लिखा है संविधान एवं राज्य व्यवस्था का उत्तर लेखन कहाँ से करें, कैसे करें। दोस्तों यदि आपकी ये ये परेशानी आ रही है तो आप हमारे चैनल पे आइए, यहाँ पर वीरेश सर के द्वारा पूरी संविधान एवं राज्य व्यवस्था अवधारणात्मक रूप से पढ़ा दी गई है, जिससे आपको उत्तर लिखने में काफ़ी मदद मिलेगी। उन्होंने आपके लिए पीडीएफ नोट्स भी अरेंज कर दिए हैं, उनके खुद के हाथ का लिखा हुआ। और वीरेश सर के बारे में आपको बताऊं कि उन्होंने 2014 लोअर पीसीएस, 2016 पीसीएस परीक्षा बिना किसी कोचिंग की मदद के खुद ही क्लियर की है और इस समय अयोध्या में कार्यरत है। दोस्तों आप ये वीडियो देखिए और पीडीएफ पढ़िए, आपको खुद ही एहसास हो जाएगा कि इसकी गुणवत्ता क्या है। आपको ऐसा लगेगा जैसे आप एक पेड कोर्स में है। ठीक है, अब हम अपने काम पर आते हैं। हमारा काम है जो हम आप लोग टेस्ट देते हैं उसकी व्याख्या करना, तो आज हम लोग उसकी व्याख्या करने जा रहे हैं। हमारा पहला प्रश्न है कि एकाकिनी का लिंग बदले। ठीक है, एकाकिनी का अगर लिंग बदलें तो ये तो स्त्री लिंग में है, यदि इसका पुरुष लिंग करेंगे तो इसका हो जाएगा एकाकी। ठीक है, यदि इसका पुरुष लिंग करेंगे तो हो जाएगा हमारा एकाकी। हमारा अगला प्रश्न है कि दिए गए विकल्पों में से कौन सा अतुल का समानार्थी शब्द नहीं है। ठीक है, यहाँ पे आपको सबसे पहले अनल दिख रहा होगा। अनल जो है आग का है, अनल, आग, हुतासन, ये सब क्या है, आग की पर्यायवाची है। तो ये ऑप्शन आपका गलत हो, यही आपका सही हो जाएगा क्योंकि ये अतुल का समानार्थी शब्द नहीं है। बाकी अनुपम, अनोखा, ठीक है, और अपूर्व या अतुल का पर्यायवाची है। अगला प्रश्न है धूरी का मानक शब्द रूप लिखिए। धूरी, जैसे हम लोग इसका मानक शब्द होता है धूल, हम लोग गांव में क्या कहते हैं, धूर। ठीक है, धूर कहते हैं, लेकिन उसको धूर अगर कहें तो आपने कहते नहीं कि रुक रुक, तो धूर लाग है वह झाड़ दी, तो धूर क्या है, धूल का एक बिगड़ा हुआ रूप है। ठीक है, उसका मानक रूप क्या है, धूल है। ठीक है, आप ये सब याद रखिए, ये यूपीएसआई का जो पेपर हुआ था उसी का है। ठीक है, मैंने इसमें ज़्यादा फेरबदल नहीं किए हैं, बस 40 में से 25 क्वेश्चन छाट लिए हैं और आपके सामने उसको टेस्ट के रूप में दिया था। और जो लोग टेस्ट देना चाहते हैं प्रतिदिन टॉपिक वाइज, और नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, आप उस पर क्लिक करके हमारे टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ सकते हैं और प्रतिदिन शाम 4 बजे आकर आप टॉपिक वाइज टेस्ट दे सकते हैं और अपनी तैयारी को एक नई दिशा दे सकते हैं। अगला ऑप्शन है कि सांप को दूध पिलाना, दिए गए विकल्पों में से इस मुहावरे का सही अर्थ चयन करें। सांप को दूध पिलाना क्या है, इसका बुरे व्यक्तियों के साथ नेकी करना। ठीक है, बुरे व्यक्तियों के साथ नेकी करना, जैसे आपको पता है कि सामने वाला क्या है, आतंकवादी है, और आप उसको अपने घर ले आके उसका उसको पनीर खिला रहे हैं, तो इसका मतलब क्या है कि आपको मारेगा नहीं, जब तक वो शांत है तब तक शांत है, जिस दिन उसका दिमाग खराब होगा आपको भी वो मारेगा। तो सांप को दूध पिलाने का अर्थ ये हुआ कि बुरे व्यक्तियों के साथ नेकी करना। आज एक आतंकवादी को आप खिला पिला रहे हो, अपने घर में रख रहे हो, तो वो सांप को दूध पिलाने के ही समान है, ठीक है। अगला प्रश्न हमारा है कि प्रगतिशील लेखक संघ का पहला अधिवेशन किस वर्ष में हुआ, ठीक है। यह अधिवेशन हुआ था 1936 में, ठीक है, 1936 में यह अधिवेशन हुआ था। ये हमारे लखनऊ में हुआ था, ठीक, उत्तर प्रदेश के लखनऊ में हुआ था। इसकी अध्यक्षता की थी मुंशी प्रेमचंद्र ने, ठीक है। इसकी अध्यक्षता की थी किसने? मुंशी प्रेमचंद्र ने। यदि हम देखें कि प्रगतिशील लेखक में और कौन कौन से आते हैं तो उसमें आपका आ जाएगा नाम रामधारी सिंह दिनकर, ठीक है, सच्चिदानंद, हीरानंद, वात्स्यानंद अज्ञेय, जिन्हें एक शब्द में अज्ञेय कहा जाता है, नरेंद्र शर्मा, भवानी प्रसाद मिश्रा, ठीक है, राम कुमार वर्मा, धर्मवीर भारती, ठीक है। ये सब क्या हैं? ये सब प्रगतवादी या प्रयोगवादी या नई कविता के लेखक हैं, ठीक है। हमारा अगला प्रश्न है कि निम्न में से कौन सी कृति सन उन्नीस सौ तिरसठ में साहित्य अकादमी पुरस्कार विजेता अमृत राय की है, ठीक है। पूछ रहा है कि साहित्य अकादमी पुरस्कार विजेता अमृत राय की इनमें से कौन सी कृति है, तो आपका सही उत्तर है प्रेमचंद्र, ठीक है, प्रेमचंद्र कलम का सिपाही, यही उनकी रचना है, इसी के लिए उनको साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया था। इससे पहले जो टेस्ट हुआ था उसमें हमने आपको बताया था पहला साहित्य अकादमी पुरस्कार 1955 में माखनलाल चतुर्वेदी को दिया गया था उनकी कृति हिम तरंगड़ी के लिए, ठीक है, ये भी आप याद रखना। अगला प्रश्न है कि मोहन तुमसे चौगुना काम करता, ठीक है, मोहन तुमसे क्या करता है? चौगुना काम करता है, तो कौन सा विशेषण यहाँ प्रयोग हुआ, ठीक है, यहाँ पूछ रहा कौन सा विशेषण प्रयोग हुआ है, तो दुगना, तिगना, चौगुना, ये क्या है? आवृतवाचक विशेषण है। ये आपका कौन सा विशेषण है? आवृतवाचक। यदि हम विशेषण के भेद की बात करें तो विशेषण के कुल चार भेद होते हैं, गुणवाचक, परिमाणवाचक, संख्यावाचक और सर्वनामवाचक, ठीक है, या कह देते हैं सर्वनामिक विशेषण, ठीक है। तो जो संख्यावाचक विशेषण होता है उसके दो भाग होते हैं, एक निश्चित संख्यावाचक, एक होता है अनिश्चित संख्यावाचक, ठीक है। एक आपका हो जाता है निश्चित संख्यावाचक, दूसरा हो जाता है अनिश्चित संख्यावाचक। तो निश्चित संख्यावाचक जो होता है उसके जो होते हैं भेद होते हैं, जैसे पूर्ण संख्यावाचक, जैसे कहा जाए एक लड़का स्कूल जा रहा है, ठीक है, इसमें संख्या कितनी है? पूर्ण है, जैसे चार आम लाओ, ठीक है, ठीक है, बीस रुपए दो, तो यहाँ क्या पूर्ण संख्यावाचक।
आम की विशेषता क्या है? एक, चार आम है। लड़के की विशेषता क्या? एक ही लड़का है, ठीक है। तो विशेषण क्या होता है? जो संज्ञा सर्वनाम की विशेषता बताए विशेषण होता है। तो जो निश्चित संख्यावाचक विशेषण होता है उसका पहला प्रकार होता है पूर्ण संख्यावाचक, दूसरा हो जाता है अपूर्ण संख्यावाचक। जैसे आधा किलो आम दो, ठीक है, तो आधा किलो क्या होगा? अपूर्ण हो गया ना। पूर्ण होता हमारा एक दो तीन चार, आधा, तीन पाव, आधा चम्मच, ये सब क्या है? अपूर्ण संख्यावाचक हो गया। इसी प्रकार इसका एक भाग है क्रमवाचक, जिन शब्दों से संख्या के क्रम में आने का पता चले, जैसे पहला, दूसरा, तीसरा, ठीक है, चौथा, सातवां, पांचवा, ठीक है, या कहें प्रथम, द्वितीय, तृतीय, ये सब क्या है? ये सब क्रम है। तो इस प्रकार एक हो गया क्रमवाचक विशेषण, ठीक है। एक हो जाता है आवृतवाचक, तो जो आपका दिया गया है मोहन तुमसे चौगुना काम करता है, ये आवृतवाचक में आता है। जैसे गोपाल तुमसे दोगुना मोटा है, ठीक है, या खली दस गुना वजन उठा सकता है। तो ये जो चौगुना है, दोगुना है, दस गुना है, ये सब क्या है? ये आवृत्त है, ठीक है, आवृत्त है। ये समुदायवाचक, जैसे एक दर्जन केला लाओ, ठीक है, अपनी बत्तीसी मत दिखाओ, तो ये सब क्या है? ये समुदाय में रहते हैं। दर्जन, बत्तीसी मतलब बत्तीस, ठीक है, नवरत्न मतलब नौ, ठीक है, तो ये सब क्या है? समुदायवाचक, ठीक है। अगर अगला देखें, ये कहते हैं चारों, चारों भी क्या है? समुदायवाचक है। पांचों, ये भी क्या है? समुदायवाचक। तो इस प्रकार आप विशेषण के बारे में जानकारी रखिए। इस प्रकार एक होता है प्रत्येक, जैसे हम कहें जिंदगी के हर दिन दौड़ भाग लगी रहती, हर दिन का मतलब क्या है? प्रत्येक दिन। हर एक ऑफिस में हर एक लोग अच्छे हैं, तो हर एक क्या है? ये प्रत्येक बोधक है, ठीक है। मुझे गुस्सा आया तो एक एक करके सभी का हाथ पैर तोड़ दूंगा, तो एक एक क्या हो गया आपका? प्रत्येक बोधक, ठीक है। इसी प्रकार समुच्चय बोधक होता है, जैसे एक जोड़ी, ठीक है, इक्कीसवीं शताब्दी, ये सब क्या है आपके समुच्चय बोधक विशेषण। तो आप विशेषण के जो प्रकार हैं, ठीक है, उनको और वे फिर से कितने प्रकार में विभाजित हैं आप इसके बारे में जान लीजिए। तो ये सब अभी तक मैंने जितने बताए निश्चित संख्यावाचक विशेषण के प्रकार थे, पूर्ण संख्यावाचक, अपूर्ण, क्रमवाचक, आवृतवाचक, समुदायवाचक, प्रत्येकवाचक और समुच्चयवाचक, ठीक है। ये प्रश्न काफी लंबा खींचा, लेकिन आपको पता चल गया कि कितने प्रकार के विशेषण होते हैं। विशेषण चार प्रकार के होते हैं, संख्यावाचक विशेषण दो प्रकार के, निश्चित, अनिश्चित। निश्चित के मैंने सभी आपके बता दिए, कभी फिर से प्रश्न आएगा तो अनिश्चित के बारे में भी आपको बता देंगे। अगला प्रश्न है, दिए गए विकल्पों में से सही का चयन कर रिक्त स्थान भरें। शरीर की सुंदरता डाट डाट है उसका चेहरा, और चेहरे की सुंदरता डाट डाट है उसकी आंखें, ठीक है। इसका सही उत्तर क्या होगा? तो देखते हैं, भरते हैं इसको।
शरीर की सुंदरता, ठीक है, शरीर की सुंदरता होती है, ठीक है, अगर हम कहें होती है तो बैठ रहा सही ना, शरीर की सुंदरता होती है उसका चेहरा, और चेहरे की सुंदरता होता है, ठीक है, चेहरे की सुंदरता होता है, नहीं फिर से देखिए, शरीर की सुंदरता होता है, ठीक है, उसका चेहरा, क्योंकि चेहरा यह है पुल्लिंग है, शरीर की सुंदरता सुंदरता होता है उसका चेहरा, और चेहरे की सुंदरता होती है, क्योंकि आंखें क्या स्त्रीलिंग है, होती है उसकी आंखें, तो पहले होता लगेगा क्योंकि चेहरा क्या है पुल्लिंग है और आंखें स्त्रीलिंग होती है, ठीक है। शरीर की सुंदरता होता है उसका चेहरा, और चेहरे की सुंदरता होती है उसकी आंखें। ये ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा। अगला प्रश्न हमारा है कि दिए गए विकल्पों में से नम्रता का समानार्थी शब्द कौन है? नम्रता का अगर हम समानार्थी देखें तो इसका समानार्थी मारा जाएगा विनीत, ठीक है। नम्रता का समानार्थी क्या हो जाएगा? विनीत हो जाएगा। अगला प्रश्न हमारा है, तुलसी की भक्ति भावना किस प्रकार की थी? तुलसीदास किस भक्ति भावना की थी? दास भक्ति भावना थी। तुलसीदास की जो रचना वो क्या है? रामचरित मानस, ठीक है। और रामायण किसने लिखी थी? वाल्मीकि ने लिखी थी, ठीक है, आप ये भी याद रखिएगा। और प्रेम भाव किसका था? अगर प्रेम भाव की बात करें तो आपका हो जाएगा ये मीराबाई, ठीक है। जो मीरा थी ये प्रेम भाव में थी। और जो सूरदास थे, सूरदास ये साख्य व सखा की भावना ये रखते थे। तो दास भावना तुलसीदास, प्रेम भावना मीराबाई, और सखा भावना जो था या सखा की या मित्रवत भावना जो थी भगवान के प्रति वो थी सूरदास की, ठीक है। सूरदास की जो रचनाएं हैं, नम नल दमयंती हो गई, सूर सरावली, सूर सागर, साहित्य लहरी, ये सूरदास की रचनाएं हैं। अगला प्रश्न हमारा है, काहे कभी बेनी बेनी ब्याल की चुराई लीनी, इसमें कौन सा अलंकार प्रयुक्त है? तो आप देख रहे हैं बेनी बेनी दो बार आया है, ठीक है, और दोनों बेनी का क्या है, अर्थ भी अलग अलग है, ठीक है। एक बेनी कवि बेनी के लिए है, ठीक है, एक बेनी जो है वो रीतकाल के जो कवि हैं बेनी उनके लिए है। दूसरा बेनी का अर्थ होता है चोटी, तो ठीक है, अगर दो शब्द आए दोनों का अर्थ अलग अलग हो तो वहाँ पे आपका होता है यमक अलंकार, जैसे कनक कनक, ठीक है, कनक कनक में कौन था? यमक अलंकार, ठीक है। और रहीमन पानी राखिए बिन पानी सब सून, पानी गए न उबरे मोती मानुष चून, यहाँ पे कौन सा अलंकार था? यहाँ पे श्लेष, क्योंकि आखिरी वाले पानी में बहुत से अर्थ चिपके हुए थे, ठीक है। तो आप याद रखना ये, ये सब अलंकार क्यों शब्दालंकार है, ठीक है। अनुप्रास, यमक, श्लेष, ठीक है, ये सब के सब क्या है? शब्दालंकार के भाग भेद भेद हैं। उपमा रूपक क्या है? अर्थालंकार का है, ठीक है।
अगला है, कामायनी किस युग की रचना है? ठीक है, कामायनी किस युग की रचना है? ये छायावाद युग की रचना है, ठीक है। कामायनी कामायनी छायावाद युग की रचना है और इसे लिखा किसने था? जयशंकर प्रसाद ने, ठीक है। कामायनी के जो लेखक कौन है? जयशंकर प्रसाद, ठीक है। इसको छायावाद का उपनिषद कहा जाता है, ठीक है। इसको छायावाद को, कामायनी को छायावाद का उपनिषद कहा जाता है, ठीक है। अगला प्रश्न हमारा है कि चिरजीव जोरी जुरे क्यों न स्नेह गंभीर, इनमें कौन सा अलंकार प्रयुक्त हुआ है? तो इसमें आपका प्रयोग हुआ है श्लेष अलंकार, ठीक है। इसमें आपका श्लेष अलंकार, श्लेष अलंकार के बारे में बहुत बार बता चुके हैं, ठीक है, जरूरत नहीं है। एक लड़का स्कूल जा रहा है, इस वाक्य में विशेषण पहचानिए, ठीक है। अब यहाँ क्या है, एक लड़का, एक लड़का मैंने अभी बताया ना, या जो निश्चित वाचक, निश्चित वाचक, निश्चित संख्यावाचक विशेषण है, उसमें अगर पूर्ण संख्यावाचक की बात करें तो हो जाएगा एक लड़का, एक लड़का उसी में आएगा, तो ये गणनावाचक में आ जाएगा, ठीक है। अगर हम कहें गणनावाचक तो गणनावाचक के अंतर्गत गण लिखा, गणनावाचक के अंतर्गत ये आएगा, ठीक है। हमारा अगला प्रश्न है कि दिए गए विकल्पों में से सही का चयन करने का स्थान को भरें, मतलब सही चयन करने करें और स्थान को भरें। विश्व में डॉट डॉट पांच व्यक्तियों में चार व्यक्ति विकास डॉट डॉट देश में रहते हैं, ठीक है। ये के पूरा सेंटेंस दिया जिसमें इसको सब निकाला है, तो हम इसमें भरेंगे विश्व में, विश्व में प्रत्येक, अगर प्रत्येक भरते हैं हम तो देखिए सही होता है, विश्व में प्रत्येक पांच व्यक्तियों में, ठीक है, प्रत्येक पांच व्यक्ति चार व्यक्ति विकासशील, ठीक है, प्रत्येक और शील भरा जाएगा, प्रत्येक और शील, विश्व के प्रत्येक, विश्व में प्रत्येक पांच व्यक्तियों में से चार व्यक्ति विकासशील देशों में रहते हैं। दोस्तों आप सबसे निवेदन है कि वीडियो को पूरा देखिएगा और जैसा लगे आपको आप वैसा कमेंट करिएगा, ठीक है। अगर आपको अच्छा लगता है तो लाइक करिए, नहीं अच्छा लगता तो डिसलाइक करिए, लेकिन एक कमेंट डाल दीजिएगा जिससे हम अपने अंदर सुधार ला सकें। और दोस्तों अपने दोस्तों में इस वीडियो को शेयर भी करिएगा, अपने पास तक इसे ना सीमित रखिएगा, ठीक है। इससे हमारी जो गाड़ी है भी चलती रहेगी, हमें भी अच्छा लगता है कि यदि हमारे व्यू या हमारे घंटे बढ़ते हैं। पृथ्वीराज रासो किसकी, किस कवि की रचना है? यहाँ पूछा है पृथ्वीराज रासो किसकी रचना है, तो पृथ्वीराज रासो किसकी रचना है? यह है चंद्र बरदाई की, ठीक है, चंद्र बरदाई की रचना है। ये पृथ्वीराज चौहान के लिए लिखी गई थी, ठीक है, पृथ्वीराज चौहान के ऊपर ये रचना लिखी गई थी और इसे प्रथम महाकाव्य भी कहा जाता है, ठीक है। इसे कहा पृथ्वीराज रासो को प्रथम महाकाव्य कहा जाता है और चंद्रवरदाई को प्रथम कवि कहा जाता है, ठीक है। पृथ्वीराज रासो को प्रथम महाकाव्य कहा जाता है और चंद्रवरदाई को प्रथम कवि, महाकवि की संज्ञा दी जाती है, ठीक है, ये भी आप याद रखना।
ऐसे धीरे धीरे आप याद करते जाएंगे, सब कुछ याद हो जाएगा, चिंता करने की कोई बात नहीं है। आप बराबर टेस्ट देते रहिए, ठीक है। टेस्ट देते हुए लगभग एक महीने हो जा रहे हैं और आप लोगों का जो इतना प्यार मिल रहा है, मैं आप सबको कैसे धन्यवाद करूं, बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का। जहां जड़ पर चेतन का आरोप होता है, कह रहा है कि जहां जड़ पर चेतन का मतलब कोई मृत है जिसमें जान नहीं है, उसमें जान की बात की जाए, ठीक है। अगर जिसमें जान नहीं है उसमें जान की बात की जाए तो क्या हुआ, जड़ में चेतन की बात की जा रही है। जैसे अगर हम कहें कि फूल हंसे कलियां मुस्काई, ठीक है, फूल हंसे कलियां मुस्काई, तो फूल कभी हंसते हैं, ठीक है, फूल हंसते तो है नहीं। जा अगर वैज्ञानिक भाषा में जाएंगे, जीव विज्ञान में तो कहा जाएगा फूल और कली में जान है, ठीक है, वो भी सांस लेते हैं, लेकिन हंसने और मुस्काने का काम तो नहीं करती, ये काम तो मानव का है, ठीक है, जंतुओं का है। तो यहाँ क्या कर उसके मानवीकरण किया जा रहा है, ठीक है, वो पौधे हैं लेकिन उनका क्या किया जा रहा है, मानवीकरण किया जा रहा है, ठीक है, जबकि वास्तव में फूल और कलियां मुस्काती नहीं है, लेकिन फिर भी क्या किया कवि के द्वारा ऐसी सोच है कि कि फूल हंसी कलियां मुस्काई, तो यहाँ क्या हो जाएगा, यहाँ पे आपका हो जाएगा मानवीकरण अलंकार, यहाँ हो जाएगा मानवीकरण का। बाकी श्लेष अनुप्रास, ठीक है, ये शब्दालंकार के भेद हैं, उपमा रूपक, ठीक है, उत्प्रेक्षा, ये अर्थालंकार के भेद है। अलंकार शब्दार्था और उभया तीन प्रकार के होते हैं। दिए गए विकल्पों में से कृतज्ञ दर्शाता सही दर्शाता सही विकल्प कौन सा है? तो अच्छा, कृतज्ञ का अर्थ पूछ रहा है, ठीक है, यहाँ पे पूछ रहा है कृतज्ञ का अर्थ, गलत हो गया है। कृतज्ञ का अर्थ कौन दर्शा रहा है? तो कृतज्ञ का अर्थ होता है आसान फरामोश, ठीक है, आसान फरामोश। अभी जल्दी आप लोगों ने देखा एक चर्चा में था, किसी ने योगी जी को एक ट्वीट किया था कि आपकी वजह से मुझे लेखपाल की नौकरी मिल गई है, मैं आपका हमेशा कृतज्ञ लिखना था, लेकिन उसने लिख दिया कृतज्ञ रहूँगा, ठीक है। कृतज्ञ का अर्थ होता है एहसान फरामोश। वो योगी जी से कह रहा था कि मैं आपने आपकी वजह से मुझे लेखपाल की नौकरी मिली और मैं आपका हमेशा एहसान फरामोश रहूँगा, ठीक है, हिंदी में ऐसा हो जाएगा। तो कृतज्ञ का क्या होता है, कृतज्ञ, कृतज्ञ का अर्थ होता है एहसान फरामोश। इसलिए हिंदी के शब्द आप बहुत सोच विचार के लिखिएगा, क्योंकि थोड़ी सी गलती अगर आपने की तो बहुत कुछ गलत हो जाता है। अगला प्रश्न हमारा है, कहार लिंग बदले, कहार, कहार क्या होता है, कहार का लिंग अगर बदलेंगे तो हो जाएगा कहारिन। गांव होते ना, कहार आए हैं या कहारिन आई हैं, तो कहारिन हो जाएगा, ठीक है। पंडित का पंडिताइन, ठीक है, ठाकुर का ठकुराइन, उसे कहार का कहारिन, ठीक है।
अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा भूतकाल के भेद में नहीं आता? ठीक है, इसमें से कौन सा ऐसा है जो भूतकाल में नहीं आता? सबसे पहले ये जान लें कि भूतकाल जो काल होते हैं तीन प्रकार के होते हैं, वर्तमान काल पांच प्रकार का होता है, भूतकाल छह प्रकार का होता है, भविष्यकाल तीन प्रकार का होता है। अगर हम भूतकाल की बात करें तो भूतकाल में पहला होता है कि सामान्य भूतकाल, ठीक है। अगर भूतकाल की बात करें पहला हो जाएगा हो जाएगा आपका सामान्य भूतकाल, दूसरा हमारा हो जाता है पूर्ण भूतकाल, तीसरा हमारा हो जाता है आसन्न भूतकाल, फिर अपूर्ण भूतकाल, फिर संदिग्ध भूतकाल। लेकिन इसमें संभाव भूतकाल नहीं होता, ठीक है, संभाव भूतकाल नहीं होता। तो इस प्रकार आपका सही हो गया, ठीक है। इससे पहले वाले वीडियो में मैंने भूतकाल के बारे में जितने उसके भेद है किस प्रकार अलग अलग सब बता दिए हैं। अगर देखना तो आप दूसरे टेस्ट की वीडियो देख लीजिए, उसमें आपको पता चल जाएगा, ठीक है। अगला हमारा प्रश्न है कि मामा का बहुवचन बताएं। अभी हमने आपको बताया था प्रजा का क्या बहुवचन होता है, समाचार का बहुवचन होता क्या होता है, और आज वाले वीडियो में मामा का पूछा गया है, मामा का भी बहुवचन मामा ही होता है, ठीक है। जिसे प्रकार प्रजा का बहुवचन प्रजा होता है, समाचार का समाचार ही होता है, उसी प्रकार मामा का क्या बहुवचन होता है, मामा ही होता है, ठीक है। मामा का बहुवचन क्या होता है, मामा ही होता है, ठीक है। अगला प्रश्न हमारा है, अच्छा वधू का क्या होगा, ठीक है, वधू का बहुवचन क्या होगा, वधू। ये पिछली बार जो यूपीएसआई हुआ है उसमें सभी सेटों को अगर मिला दिया जाए कम से कम चार बार से पांच बार पूछा गया है। वधू का बहुवचन होता है व धू ए, उसके बाद चांद बिंदी, ठीक है, ये होता है वधू का। ये कई बार पूछा गया, मैंने सोचा इसको आपको बता देते हैं, ठीक है। हमारा अगला प्रश्न है, दिए गए विकल्पों में कोढ़ में खाज होना, ठीक है, कोढ़ में खाज होना का अर्थ दर्शाता है दुख में और दुखी होना, ठीक है। एक तो कोढ़ था, ठीक है, एक तो कोढ़ था, फिर उसके बाद क्या हुआ, उसी में खाज हो गया, तो एक तो पहले से दुख था और उसी में दुख और हो गया, ठीक है, इसका अर्थ यही होगा। हमारा अगला प्रश्न है कि कनक कनक ते सौ गुनी माँ दखता अधिकाय या खाए बौराए जग वा पाए बौराए। यहाँ पे कौन सा अलंकार है, तो आप देख रहे हैं ना, कनक कनक दो बार कनक आया है और दोनों कनक का अर्थ अलग है, एक का अर्थ सोना है, एक का अर्थ धतूरा है। तो जब कोई शब्द एक से अधिक बार आए उनका अर्थ भी अलग अलग हो तो वहाँ पे आपका यमक अलंकार होता है। लेकिन अगर कोई शब्द एक बार आए उसके बहुत से अर्थ हो तो वहाँ पे क्या हो जाएगा, श्लेष हो जाएगा, ठीक है। अनुप्रास के पांच भाग होते हैं, इनके बारे में मैंने बहुत बार चर्चा की अलग अलग वीडियो में, आप उन वीडियो को देखिए, आप लगातार ये सीरीज देखते रहिए, ठीक है। आप टेस्ट दीजिए, ये वीडियो सलूशन देखिए, आपको ऐसा लगेगा आप टेस्ट नहीं दे रहे हैं, आप पूरी हिंदी का क्रैश कोर्स ज्वाइन किए, ठीक है। आपको कम समय में सब कुछ बता दिया जा रहा है, ठीक है। और मैं सम क्वेश्चन का आंसर देने में इतना समय देता हूँ कि आप उसका आंसर खुद भी सोच सकते हैं यदि आप टेस्ट नहीं दिए। यदि आप टेस्ट देना चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप क्लिक करके जुड़े और रोजाना शाम चार बजे टेस्ट दें। अगला प्रश्न हमारा है, इसका क्या हो जाएगा हमारा यमक अलंकार, ठीक है। अगला प्रश्न है कि निम्न वाक्य में कौन से हिस्से में त्रुटि रह गई है। करवा चौथ के व्रत की पूर्ण वर्णन वामन पुराण में किया गया है। तो इसमें गलती कहाँ है? तो इसमें गलती है कि व्रत की ना व्रत का, ठीक है। यहाँ करवा चौथ के व्रत के नहीं, व्रत की नहीं रहेगा, तीसरे ऑप्शन में गलती है, व्रत का पूर्ण वर्णन, ठीक है, व्रत का पूर्ण वर्णन वामन पुराण में दिया गया है, ठीक है। तो इस प्रकार छोटी छोटी गलतियों पर ध्यान दीजिएगा, नहीं तो आप गलतियां नहीं ढूंढ पाएंगे। आराम से पढ़ेंगे तो की को का को की पढ़ेंगे, नहीं तो आप वहाँ पे जैसे आप सही पढ़ते हैं सही पढ़ देंगे और आपको गलती नहीं मिलेगी। किन्नर देश में यात्रा संस्मरण के लेखक कौन है, ठीक है। किन्नर देश में यात्रा संस्मरण के जो लेखक हैं और राहुल सांकृत्यायन है, ठीक है, राहुल सांकृत्यायन है, ठीक है। और अगला प्रश्न हमारा है, अगला प्रश्न खत्म हो गया। आपको एक मैसेज है कि यदि आप भारतीय अर्थव्यवस्था को एकदम आसानी से पढ़ना चाहते हैं, आपको लगता है बहुत कठिन है, तो हमारे चैनल पर वीरेश सर के द्वारा अर्थव्यवस्था एनसीईआरटी लेवल पर एकदम बेसिक लेवल से पढ़ाई जा रही है। अभी चार छः वीडियो उसके हुए हैं, अगर यदि आप पढ़ना चाहते हैं आके आप उसको पढ़ सकते हैं। आपका पूरी अर्थव्यवस्था एकदम जीरो से तैयार होगी, ठीक है। आपको कुछ नहीं करना है, बस आप आके वीडियो देखिए, ठीक है, और जितना पढ़ने को कहा जाए उतना पढ़िए। आपकी अर्थव्यवस्था दो महीने से तीन महीने में एकदम तैयार हो जाएगी, ठीक है। अब यहाँ पे अर्थव्यवस्था का एक वीडियो आज पड़ गया जिसमें है एनसीईआरटी इकोनॉमिक, खाद्य सुरक्षा, कुपोषण, भुखमरी, इन सब चीज़ों में के बारे में बहुत ही बेसिक लेवल पे एनसीईआरटी के लेवल पे आपको समझाया गया है। तो आप ये भी वीडियो देखिए, इकोनॉमी पढ़नी इकोनॉमी पढ़िए, टेस्ट देना टेस्ट दीजिए, आपको ReEducation IAS academy पर सब कुछ मिलेगा। बस आप अपनी तैयारी एक अच्छी दिशा में अपने समय का सदुपयोग करते रहिए। आपको बहुत ज़्यादा इधर उधर भागने की जरूरत नहीं है, हमारी पूरी टीम आप टीम आपके लिए लगी हुई है। तो आज के लेक्चर को यहीं पे वाइंड अप करते हैं। जय हिंद, जय भारत।